राधे कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हम जिस जगह रहते हैं, जिस ऑफ़िस में काम करते हैं, हर जगह पर हम उस जगह का वास्तु दोष निवारण करने के लिए तैयार रहते हैं। कोशिशें करते हैं कि हर तरीके का वास्तु दोष वहाँ का समाप्त हो जाए। दोस्तों, वास्तु दोष निवारण के लिए हमें सबसे पहले घर के ब्रह्म स्थान को ढूंढना पड़ता है और उस पर कुछ उपाय हमें ऐसे करने पड़ते हैं जिससे कि वास्तु दोष का निवारण हो। आज मैं आपको घर के वास्तु दोष के बारे में बताने नहीं आई, न ही दुकान के वास्तु दोष के बारे में बताने आई हूँ। आज मैं आपको हमारे इस शरीर के वास्तु के बारे में बात करने आई हूँ। दोस्तों, हमारे इस शरीर का जो वास्तु है उसको भी तो हमें संभाल कर रखना है, क्योंकि जब इस शरीर में प्राण आए, इस शरीर में आत्मा आई, उस दिन से लेकर जब वो आत्मा इस शरीर से चली जाएगी तब तक हमें इसी शरीर में रहना है, इसी का रख रखाव करना है। दोस्तों, अधिकतर मैं लोगों को बोलती हुई सुनती हूँ कि उसको सारे दिन अपने शरीर की लगी रहती है। दोस्तों, मुझे एक बात बताइए, इस दुनिया में रहने के लिए इस शरीर को संभाल के तो रखना पड़ेगा ना। कुछ भी कर लीजिए, आपको इस शरीर को तो संभाल के रखना पड़ेगा। यदि हम इस शरीर को हम ठीक नहीं रखेंगे, बीमार चलेंगे, परेशान रहेंगे, तो मुझे बताओ हमारी आत्मा कैसे खुश रहेगी? उस आत्मा को ठीक इस शरीर में कोई कष्ट ना हो, इसलिए दोस्तों हम लोगों को अपने शरीर का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। हाँ, ये अलग बात है कि आप अपना पूरा समय उसमें मत गुजारिए, ये अलग बात है, वो तो मैं भी नहीं कह रही, पर हमें इतना तो ध्यान रखना ही पड़ेगा ना दोस्तों, जिससे कि हमारा ये शरीर हमारे अंत समय तक हमारा साथ दे। तो आपको मैं आज हम हमारे इस शरीर का वास्तु संभालने के लिए बता रही हूँ। इस शरीर में जो वास्तु है, यदि हम उसको कंट्रोल में कर लेते हैं, हमारे इस शरीर का जो ब्रह्म स्थान है, यदि हम उस पर कुछ ऐसे काम कर लेते हैं जिससे कि हमारे कुछ भी कष्ट परेशानियां दूर हो जाएं, वही मैं आपको बताने आई हूँ दोस्तों। तो इस शरीर के ब्रह्म स्थान को ठीक करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा उपाय बता रही हूँ। आपको क्या करना है कि चंदन का इत्र ले आइए या चंदन का पाउडर ले आइए, या तो चंदन का इत्र ले आइए या तो चंदन का पाउडर ले आइए, और आपको वो चंदन का इत्र आप यदि इत्र लाते हैं तो इत्र, और यदि आप पाउडर लेकर आते हैं तो चंदन का पाउडर। आपको वो रोज़ रात में जब आप सोने आते हैं बिस्तर पर तो बेड पर बैठकर आप पहले अपने जो भी आपके इष्ट हैं उनका ग्यारह बार नाम लेंगे। जैसे कि सपोज़ यदि आप श्री कृष्ण का नाम लेते हैं तो ओम नमः भगवते वासुदेवाय, ओम नमः भगवते वासुदेवाय, ओम नमः भगवते वासुदेवाय, इस प्रकार ग्यारह बार इस मंत्र का जाप कीजिए। और यदि आपके पास में इत्र है, लिक्विड में है तो हल्का सा कॉटन में उसको लगाकर अपनी नाभि पर लगाइए और सो जाइए। और यदि पाउडर है तो पाउडर को भी ऐसे ही थोड़ा सा लेकर अपनी नाभि पर लगाइए और सो जाइए। जो ओम नमः भगवते वासुदेवाय का मंत्र वो मैंने बोला, वो तो मैंने आपसे बताया। आपके जो भी इष्ट हैं उनका कम से कम ग्यारह बार नाम लीजिए और चंदन, ये चंदन का इत्र या चंदन का पाउडर लगाइए और सो जाइए। और आप देखिएगा कि आपके शरीर के जितने भी वास्तु दोष हैं वो धीरे धीरे करके समाप्त हो जाएँगे। दोस्तों, जब आपको नाभि पर लगाने के लिए कहा जाता है तो इसका मतलब नाभि के अंदर नहीं लगाना होता, नाभि के चारों तरफ़ ऊपर की तरफ़ लगाना होता है और हल्का, हल्की हल्की सी कोई चीज़ एकदम बहुत ज़्यादा नहीं लगाई जाती है। इस बात का पूरा ध्यान रखिएगा। Okay friends, see you soon, bye.